Welcome back to my channel. दोस्तों, आज बहुत टाइम बाद आपको मार्केट में एक परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली है। मार्केट लगातार भागे जा रही थी। आपको ये अंदाज़ा यहीं से लग जाएगा। आप वाई टी डी रिटर्न्स देख सकते हैं, चौबीस परसेंट के रिटर्न्स हैं वाई टी डी। एक महीने में मार्केट छः परसेंट भागी हुई है, तीन महीने में ग्यारह परसेंट भागी हुई है और छः महीने में अठारह परसेंट भागी हुई है। This is no joke by index आपको इतने रिटर्न्स रोज़ रोज़ नहीं देता है। तो मार्केट नो डाउट काफ़ी ज़्यादा भागी हुई है, लेकिन आज बहुत बड़ी गैप डाउन ओपनिंग होती है। आप देख सकते हैं आज की ओपनिंग होती है 17,443 पे, जबकि कल की क्लोजिंग कितनी थी? कल की क्लोजिंग थी 17,585। तो अच्छी खासी गैप डाउन ओपनिंग होती है और उसके बाद आप देख सकते हैं फिर उसके बाद रिकवरी भी आती है, लेकिन अल्टीमेटली जहां से ओपनिंग हुई थी उससे भी नीचे क्लोजिंग हुई है और डे लो पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है। आज जो गिरावट थी वो ब्रॉड बेस्ड थी, क्योंकि आप बाकी इंडाइसेस भी देख सकते हैं सारे के सारे रेड में हैं और डीप रेड में हैं। Nifty next fifty one point eight, Nifty mid cap two percent, Nifty bank one point eight percent. आप देख सकते हैं कोई भी इंडेक्स उठा सकते हैं, बढ़िया बढ़िया रेड में आपको देखने को मिल रहा होगा। अगर सेक्टोरल इंडाइसेस की बात करें तो सेक्टोरल इंडाइसेस में दोस्तों आपको पता होगा आज एफ एम सी जी काफ़ी तेज़ था पॉइंट नाइन परसेंट, क्योंकि आज आपने देखा होगा विक्स में काफ़ी बढ़ोतरी थी, इसका मतलब थोड़ा सा पैनिक का माहौल था। बाकी सारे इंडाइसेस आप देख सकते हैं सारे के सारे रेड में हैं। Nifty auto 1.4 percent, Nifty PSU bank 4 percent, Nifty pharma 1.8 percent and Nifty metal 6.6 percent. तो मेटल में आज सबसे ज़्यादा धुनाई हुई थी। एफएमसीजी में स्पेशली एचयूएल वगैरह तो तीन तीन परसेंट ऊपर थे। आज के टॉप गेनर्स की बात करें, आज के टॉप गेनर्स में है एच यू एल तीन परसेंट, उसके अलावा फिर से I T C, F M C G stock one point one percent, Bajaj Finserv आज भी एक परसेंट ऊपर, जबकि मार्केट में सारे स्टॉक्स गिरे हुए हैं, ये बिल्कुल समझ के बाहर है। H C L technology one percent, Britannia, Nestle, आप देख सकते हैं सारे के सारे एफएमसीजी स्टॉक्स दिख रहे हैं आपको। उसके अलावा Bajaj finance point one eight percent, Reliance point one six percent, Bajaj Finserv है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। आज के टॉप लूजर्स की बात करें तो बढ़िया बढ़िया लूजर्स दिखेंगे आपको। सबसे पहले मेटल सेक्टर के स्टॉक्स ही दिखेंगे। Tata steel nine point five percent, J S W steel seven percent, Hindalco six point six percent, six point zero six percent, तीनों के तीनों मेटल सेक्टर के स्टॉक्स हैं। उसके अलावा यूपीएल, केमिकल सेक्टर के स्टॉक्स भी काफ़ी अच्छे खासे गिर रहे थे। यूपीएल, आरती इंडस्ट्रीज, विनती ऑर्गेनिक्स, ये सारे के सारे स्टॉक्स काफ़ी गिर रहे थे। तो मेरे ख्याल से दोस्तों बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है केमिकल सेक्टर के स्टॉक्स में, अभी आपको अपॉर्चुनिटी अच्छी मिल रही है तो उन पर नज़र लगा के रख सकते हैं। उसके अलावा ये भी आ, बाकी सारे टॉप लूजर्स थे आज के, और आप देख सकते हैं नीचे भी आ जाएं तब भी तीन परसेंट की गिरावट तो हमें देखने को मिल ही रही है। तो अच्छी खासी गिरावट हुई है आज मार्केट में। और दोस्तों इसके साथ मैं आपका जो ध्यान है वो एक चीज़ की तरफ लाना चाहता हूं, वो है इंडिया विक्स। अब आपको पता होगा दोस्तों विक्स को हम कहते हैं फियर इंडेक्स, विक्स को फियर इंडेक्स भी कहा जाता है। आप देख सकते हैं अभी विक्स पहुंच गया है बढ़ करके 17.8 और आज बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल बनी है, बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी आज ही आज में हुई है विक्स में। अब ये कहाँ पे पहुंच गया है, ये ऑलमोस्ट मई के अराउंड, ये मई के अराउंड का टाइम है।
मई के अराउंड की विक्स पहुंच गई है, तो हम ऑलरेडी तीन चार महीने पीछे की विक्स में पहुंच गए हैं और अगर ये यहाँ से और भागती है तो काफ़ी ज़्यादा विक्स बढ़ सकती है। तो इससे ऐसा लग रहा है दोस्तों कि मार्केट में थोड़ा सा फियर आ गया है, जो कि एक साइडेड रैली हुई थी, जो कि वन साइडेड रैली अभी तक चल रही थी, वहाँ पे अब थोड़ी सी आपको रुकावट देखने को मिल सकती है। काफ़ी सारे संकेत ऐसे मिल रहे हैं। बाकी हम चार्ट पर अगर देखें तो चार्ट पर भी आपको दिखेगा कि वन साइडेड रैली हुई थी, ये आप देख सकते हैं 15,750 के बाद लगातार स्ट्रेट लाइन में आपको ये तेज़ी देखने को मिली है। अब यहाँ पे एक रेड कैंडल बनी और उसके बाद गैप डाउन ओपनिंग के बाद बिल्कुल आप देख सकते हैं जो नीचे की विक बिल्कुल भी नहीं है, जहां पे क्लोजिंग हुई है वही उसका मिनिमा है ऑलमोस्ट। तो यहां से मार्केट में गिरावट के संकेत नज़र आ रहे हैं। अब गिरावट के संकेत का मतलब ये नहीं है कि मार्केट यहाँ से 10 परसेंट गिर जाएगी, 15 परसेंट गिर जाएगी या बहुत बड़ा क्रैश आ जाएगा। यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है। हो सकता है मार्केट यहाँ से जाके अपने साइकोलॉजिकल लेवल 17,000 पे सपोर्ट ले। अगर 17,000 टूट जाते हैं तो स्ट्रेट अवे फिर 16,500 पे ही इसको सपोर्ट मिलेगा। तो 17,000 पे अगर सपोर्ट आ जाता है तो वहाँ से ऐसा हो सकता है कि वहाँ से टाइम करेक्शन चालू हो जाए, क्योंकि मार्केट ने जो रैली दिखाई है वो काफ़ी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में दिखाई है, तो वहाँ पे टाइम करेक्शन चालू हो सकता है, थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो सकता है 17,000 पे जाकर के, या फिर 17,000 को भी अगर मार्केट तोड़ सकती है तो फिर 16,500 के लेवल्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। तो अगर दोस्तों निफ्टी 17,000 जाता है तो मेरे ख्याल से यहाँ पे एक बहुत अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। हमें 10 परसेंट की गिरावट या किसी क्रैश का वेट नहीं करते रहना है बाइंग के लिए। जो लोग ऐसे वेट कर रहे हैं, मार्केट देखते देखते 17,500 तक पहुंच गई है, 17,750 तक पहुंच गई है इनफैक्ट। तो ऐसे ही देखते देखते कहीं 18,000 19,000 ना पहुंच जाए, इसलिए बहुत ज़्यादा वेट भी नहीं करते रहना है, ना ही हमें महंगे स्टॉक्स खरीदने हैं। वैसे भी स्टॉक स्पेसिफिक काफ़ी बाइंग पिछले एक दो हफ्ते में की है। काफ़ी स्टॉक्स थे जो मार्केट के भागने के बाद भी नहीं भागे थे, जैसे कि स्टॉक्स लाइक वर्लपूल और उसके अलावा और भी स्टॉक्स थे जो मार्केट भागने पे वो भागे नहीं थे उतना, इसलिए हमने उसमें कुछ थोड़ी बहुत बाइंग की है। अभी भी आपको इससे स्टॉक्स मिल जाएंगे जिनमें बहुत ज़्यादा तेज़ी नहीं आई है मार्केट को देखते हुए, तो वहाँ पर आप नज़रें लगा सकते हैं। दूसरा, फ्रेश स्टॉक्स पे भी नज़रें लगा सकते हैं, क्योंकि अभी मार्केट के रुख को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि आपको स्टॉक्स में अच्छी खासी डिस्काउंटिंग देखने को मिल सकती है। कुछ स्टॉक्स तो आज ही छः छः सात सात परसेंट गिरे हैं, तो अगर एक दो दिन भी ये गिरावट कंटिन्यू रहती है तो आपको दस पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट तो यूं ही मिल जाएगा। तो अच्छे अच्छे स्टॉक्स को वॉच लिस्ट में लगा करके रखें, क्योंकि वॉच लिस्ट में लगा करके रखेंगे तो जब वो स्टॉक्स गिरेंगे तो आपके आंखों से मिस नहीं होंगे, अदरवाइज मिस हो सकते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching guys, I will see you next time.